ये कहानी है मिनाक्षी देवी की, जिनके पती का देहांत हो चुका है मिनाक्षी देवी के चार बेटे हैं, चारों की शादी हो चुकी है अब चार बहुंवाला घर हो और सननाटा रहे, ऐसा भला कभी हो सकता है मैं सुभा का नाश्टा बनाकर गैस साफ करके गई थी अभी आई तो देखा गैस तो छोड़ो पुरी स्लैप पर चाय बिक्री पड़ी है मैंने दूद कर्म किया था चाय तो मैंने अभी पी ही नहीं और मैं तो अभी अभी रसोई में आई हो बड़ी भावी आप चाय चाय कर रहे हो सुब़ जो चट्नी के लिए धनिया साफ करते करते धेरो धंडिया फरुष पर गिरी थी वो भी किसी ने साफ नहीं की ये देखो जाडू में कूडा कम और धनिया की धंडिया जादा है अब तो साफ हो गया कि तुमने ही चाय गिराई है अगर जरा सी चाय गिर भी गई तो कपड़े से पोश्ट दे नहीं थी बेकार में इतना शोर मचाया अब मैंने तो नहीं बोला किन होने कुडा फैलाया अब कल पुनम ने केक बनाया था धेरो बरतन गंदे कर दिये किता जूट बोल रही हो सीमा मैंने बरतन धो दिये थे अच्छा तब ही मैं कहूं माइक्रोवेव इतना गंदा कैसे हो गया बताओ मेरे दहेज का माइक्रोवेव तुम सब इस्तिमाल करती हो कम से कम साफ तो कर दिया करो हम अब बात छीड़ी गई है तो मैं भी पीछे क्यों रहूँ ये डबल डोड फ्रिस दहेज में मैल आई थी और देखो मैं साफ कर दू तो गंदी मत वरना कोई एक सूखा कपड़ा भी इस पर नहीं फेरता चाहे कितनी मिट्टी खाए अच्छा जिस जूसर में जूस बना कर पिया जाता है वो मेरे दहेज का है जार में देखो जूस बना बना कर कितने निशान पड़ गए है तुम तीनों इतनी देर से बोले जा रहे हो ये चार चूले वाला गैस मैंने पैसे जोड़ कर खरीदा था कोमल ने आते ही इसका एक चूला खराब कर दिया आज तक ठीक नहीं हुआ चारो बहु ने आपस में लड़ना शुरू कर दिया और उनका शोर मिनाक्षी देवी के कमरे तक पहुँच गया वो गुसे में उठकर रसोई में आती है कि लड़ाई का शोर मुहले में पहुचता है कितनी बार कहा है आपस में मत जगड़ा करो चलो चारो अपना अपना काम करो मैं तो अब चनी की दाल ही बनाऊंगी देखती हूं मूंग की दाल कैसे बनती है ठीक है तो फिर मैं आपने लिए पनीर की भुर्जी बना लूँगी अरे वा ऐसे कैसे वो पनीर तुम्हारे भाया से रात के लिए मंगवाय है वो दुकान जाते हुए दे गए थे रात को पालक पनीर की सबजी बनानी है उसमें वो पनीर डलेगा बस भी करो अब पनीर पर युद्ध छेर दोगी क्या मैं मंदिर जा रही हूँ रास्ते में और पनीर खरित्ती लाओंगी अभी जिसको उस पनीर से जो बनाना है बना ले कम से कम लड़ाई तो नहीं करोगी चारू बहों की लड़ाई देखकर मिनाक्षी देवी घबरा गई थी बात अभी रसोई की लड़ाई तक थी अगर मुहले में पहुँचती तो बदनामी होने का खत्रा था इसलिए मिनाक्षी देवी ने बात को घर में ही संभालना सही समझा और एक उपाय मिली गया जिसे सुनकर चारो बहों में घबरा गई मिनाक्षी देवी ने फैसला लिया कि अब वो चारो बहों की रसोई अलग कर देंगे और जब तक चारों की अलग रसोई बनकर तयार नहीं हो जाती उन चारों को आपस में बात करने के लिए भी मना कर दिया था अब चारों भले ही लड़ती थी पर जरूरत के वक्त एक दूसरे से बात भी करती थी अब तो कोई बात भी करना चाहे तो सास के खौफ से घबरा जाए ये हालत हो चुकी थी देखे भैया मुझे उपरी मन्जिल पर दो रसोई और एक रसोई सामने आंगर में बनवानी है और बड़ी बहु तुम इसी रसोई को संभालोगी और मैंने भी सोच लिया है तुम चारों की रसोई अलग करके मैं अपने लिए एक छोटा चूलहा खरीद लूगी और उसे अपने कमरे में रख लूगी मेरा क्या है दो रोटी ही तो बना कर खानी है खुद से बना लूगी मम्मी मुझे सोनू दीपद रूप के साथ खेलना है लड़ाई तो आपकी हुई है फिर दादी ने हमें बात करने से क्यों मना कर दिया मम्मी आप सबके लड़ाई में हम बच्चे भी फस गए मिनाक्षी देवी ने अपनी लिए नया चूला मंगवा लिया और कमरे में खाना बनानी लगी ये देखकर चारों बहुएं बहुत दुखी थी पर वो आपस में बात नहीं कर सकती थी अचानक एक शाम सास के चिलाने की आवाज सुनकर चारों बहुएं बेटे और बच्चे भागते हुए उसके कमरे में जाते हैं मिनाक्षी देवी के हाथ में चाय का कब पलड़ गया था ये देख सब घबरा जाते हैं चारों बहुएं अपनी सास की सेवा में लग जाती हैं हाथ पर दवाई लगाती हैं जिससे आराम आ जाता है अरे अब मैं ठीक हूँ तुम सब घबराओ नहीं माजी सारी गलती मेरी ही है मैंने ही पहले लड़ाई शुरू की अज मेरी वज़े से ये सब हुआ हाँ माजी हम चारों बहुत प्यार से रहेंगे हमारी वज़े से आपको बहुत तकलीफ हुई है हम एक ही रसोई में चारों मिलकर रहेंगे और आपकी खुब सेवा करेंगे अपनी चारों बहुँ की आँखों में आंसु देखकर में नाक्षी देवी उन्हें गले से लगा लेती है चारों भाई और बच्चे भी ये सब देखकर बहुत खुश होते है माला की जब से शादी हुई थी वो परिशान हो गई थी सारा दिन बस घर के काम करते रहना ना कहीं आना ना जाना इसकी सबसे बड़ी वज़ा थी माला की चार सास यानि की माला के ससुर ने चार शादिया की थी ससुर तो पर लोग सिधार गए पर माला के लिए चार सास छोड़ गए ओ माला बहु अब तक चाय नहीं बनी क्या हुआ हम चारों यूहीं बिना चाय के बैठी रहें क्या देख ना रमा अगले साल मैं अपने बिट्टू की शादी करूंगी न तो मेरी बहु तुम्हारी एक आवाज में काम करेगी और मेरे और सुश्मा के तो बेटा है नहीं बेटियों को हमने ससुराल भेज दिया वही तो हमने तो मा भावी आपको कभी अपनी सौतन माना ही नहीं बड़ी भावी की तरह ही माना है इसलिए हम सोचते हैं आपकी बहु आई है तो हम भी सास बनकर बहु का सुख उठाएं अरे तुम सब माला की सास हो माला बहु की एक नहीं चार सास हैं और माला को अपनी चारो सासों की सेवा एक सी ही करनी होगी ये आप सब के लिए चाय ले आई थी माला बहु एक काम करो आज हम सब के लिए नाशते में पूरी, कद्दू की सबसी, रायता और खीर बना लेना ठीक है माजी, मैं आप लोगों के लिए नाशता भी बना देती हूँ माला बहु, मेरी सूती सारी आलक पानी में धोना और प्रेस अच्छे से करना, कोई सिल्वट ना दिखाई दे माला को बिल्कुल भी फुरसत नहीं मिलती थी वो बहुत ठक जाती थी एक मिनट का भी आराम उसे नहीं मिलता था एक सुबा माला जब बाजार से आ रही थी सारा दिन घर के काम करते करते मैं ठक गई हूँ मैं तो अनिल से कुछ नहीं कह सकती नहीं तो उन्हें लगेगा कि मैं उनके घरवालों की उनसे बुराई कर रही हूँ आज अगर मेरी सहेली कॉमल मेरे साथ होती तो वो चुटकियों में मुझे मेरी इस परिशानी का हल बता देती आज मुझे अपनी सहेली कॉमल की बहुत जरुरत है काश वो इस समय मेरे पास होती माला अभी सोची रही थी कि तब ही उसके कंधे पर कोई हाथ रखता है खुमल तू यहां मेरे गाउं में अचानक शादी के बाद तुझसे मिलना हो नहीं पाया इसलिए तुझसे मिलने चली आई पर तुझे यहां बैट कर रोता देखा तू रो क्यों रही है और अगर किसी ने तुम्हें पैचान लिया तो मुझे कोई नहीं पैचान पाएगा क्योंकि मैं घूंगट करके जाऊंगी मेरा मूठ ढ़का हुआ होगा अब तुम जाओ और आराम से मा के पास कुछ दिन रहो तब तक मैं तुमारी चारो सास की खबर लेती हूँ माला खुशी-खुशी अपनी मा के घर चली जाती है और उसकी सहेली कोमल घूंगट करके उसकी जगह उसके घर पहुँचती है क्या बात है बहू आने में इतनी देर लगा दी और ये तुमने घूंगट क्यों किया हुआ है मा जी आज मुझे मंदिर के बाहर एक बहुत पहुचे हुए साधु माहराज मिले थे उन्होंने कहा था कि यदि तुम अपनी चारो सास के सामने घूंगट करके रहोगी तो तुम्हारी घर में बहुत धंदौलत आएगी और तुम्हारी चारो सास सौ साल तक जिन्दा रहेंगी अच्छा बंडित जी ने ऐसा कहा फिर हमें भला इसमें क्या पत्ती होगी ठीक है तुम घूंगट में ही रहो माला के द्वारा अपनी लंबी आयू के बारे में सुनकर चारो सास खुश हो जाती है कोमल घूंगट में रहती थी और मिंटों में सारा काम निप्टा देती थी माला बनी कोमल को उसकी चारो सास हर समय कुछ न कुछ बनाने के लिए और काम के लिए कहती रहती थी कोमल के पास ऐसी जादूई शक्ती थी जिससे वो हाद घुमाते ही सारा काम निप्टा लेती थी पर एक दिन कोमल जब रसुई में काम कर रही थी रमा उसे देख लेती है और वो ये बात सबको बताती है क्या माला एक जादूगर्णी बन गई है और वो जादू से घर के सारे काम कर रही है ये जरूर कुछ गलत करने वाली है कहीं ये हमें कोई नुकसान ना पहुचा दे जरूर उस साधूने इसे कोई शक्ती दे दी है मुझे तो लगता है इसके घूंगट में ही कोई राज है हमें इसका घूंगट अटाना होगा चलो हम सब अभी चलकर इसे घूंगट अटाने के लिए कहते हैं सब मिलकर कोमल के पास जाती है और उससे जबरदस्ती अपना घूंगट अटाने के लिए कहती है इतनी बेर में अनिल भी वहाँ आ जाता है उसे सारी बात पता चलती है माला की जगा कोमल को देखकर सब हैरान रह जाते है तुम मेरी माला नहीं हो, कौन हो तुम तभी तुम बहुत दिनों से मुझे वरत और पूजा का बहाना देकर अलग रह रही थी मैं माला की बचपन की सहली कोमल हूँ माला अपनी मा के पास माइके में है ये देखो, माला के साथ इन सबने कैसा व्यवहार किया है इसलिए वो बहुत तंगा गई थी उसने तुमसे भी कभी कोई शिकायत नहीं की और खोदी सारे दुख तर्द छेलती रही कोमल एक दिर्श्य दिखाती है जिसमें उसकी चारुसास बैटी थी और माला सारा काम अकेले कर रही थी अनिल गुसे में आ जाता है मा, आप सबने मिलकर मेरी माला के साथ इतना बुरा विवहार किया मैं तो सोचता था, मेरी एक नहीं चार मा है जो माला को अपनी बहु नहीं, बेटी बना कर रखेंगी पर आप सबने ऐसा नहीं किया वो आप सबसे कितना प्यार करती है और आप सब, अब मेरे पास एक ही रास्ता है मैं माला को लेकर इस घर से दूर चला जाओंगा मैं आपके साथ नहीं रहूंगा इतनी देर में माला वहां आजाती है नहीं नहीं अनिल, मैं इन सब को छोड़कर आपके साथ कहीं नहीं जाओंगी ये चारों मेरी मा है मैं इन्हें और इस घर को छोड़कर कहीं नहीं जाओंगी और कोमल मेरे बच्पन की सहिली है पर अब ये इस दुनिया में नहीं है ये कोमल की आत्मा है जो मेरी मदद के लिए आई है कोमल मैं तुम्हारी मात से मिलने गई थी वहीं मुझे तुम्हारी बारे में सारी सच्चाई पता चली माला तुम अपनी ससुराल में हमेशा खुश रहना अब मैं चलती हूँ मेरे जानी का समय आ गया है कोमल दोस्ती का फर्ज निभा कर वहां से चली जाती है माला की चारो सास रो पड़ती है और माला को गले से लगा लेती है उस दिन के बाद माला की जिन्दगी से सारे दुख दूर हो जाते है